गार्डनिंग करने का हमें बहुत ज़्यादा शौक़ होता है। जिनको भी गार्डनिंग करने का शौक़ होता है वो चाहते हैं कि हम अपने गार्डन में तरह तरह के प्लांट्स लगा लें और उनको अपने टेरिस पर कैसे Gro करें, अपने बालकनी में अपने गार्डन हम कैसे बनाएं। तो हमारे दिमाग में जो है ये उलझनें चलती रहती हैं, जो कि प्लांट लगाने के शौकीन होते हैं। कहते हैं कि एक दो प्लांट लगा लो और जो है गार्डनिंग हो गई। तो फ्रेंड्स देखिए, गार्डनिंग करनी इतनी आसान भी नहीं है और जब हम गार्डनिंग करने लगते हैं तो इतनी मुश्किल भी नहीं है, क्योंकि जब हम प्लांट्स के बारे में जानने लगते हैं कि कौन से प्लांट हमें कब ऐड करने हैं अपने गार्डन में, तो हमारे लिए बहुत ही आसान हो जाती है गार्डनिंग करनी। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं Suman Keshri. तो देखिए, अगर फ्रेंड्स आप गार्डनिंग करने के शौकीन हैं तो आप जो है मेरे साथ गार्डनिंग कर सकते हो। मैं आपको जो हूँ हर डिटेल्स, छोटी से बड़ी बात सब बताऊंगी गार्डनिंग के बारे में। अगर आप गार्डनिंग करने के शौकीन हैं तो आप मेरे साथ गार्डनिंग कर सकते हो। सितंबर का जो मंथ होता है बहुत ही बेस्ट मंथ है फ्रेंड्स फ़िलहाल गार्डनिंग करने के लिए, क्योंकि अभी सर्द मौसम स्टार्ट होने के लिए बहुत टाइम बाकी है और इतना सर्द मौसम स्टार्ट होगा तो इतना जो है हमारे प्लांट जो हम अपने गार्डन में ऐड करेंगे तो वो अच्छी तरीके से जो है संभल जाएंगे और स्वस्थ हो जाएंगे और ठंड का जो है हमारे प्लांट्स पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और बहुत ही अच्छी तरीके से जो है अपनी रूट्स ये बना लेंगे, जड़ें मजबूत हमारे प्लांट हो जाएंगे। तो फ़िलहाल अगर आप गार्डनिंग शुरू करना चाहते हो तो कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगी कि सितंबर के मंथ में जो है आप कौन कौन से प्लांट लाकर अपने गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो। बिल्कुल सस्ते और बिल्कुल टिकाऊ प्लांट आपको मैं बताऊंगी, जो कि बिल्कुल भी आपके बजट में भी आएंगे और आपके गार्डन में सालों साल बने रहेंगे, कुछ परमानेंट प्लांट। और इन प्लांट को लगाते वक्त भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपके बजट में आएंगे और आप सालों साल इन प्लांट को चला सकते हो। तो नंबर वन पर आता है फ्रेंड्स कोलियस। कोलियस का प्लांट जो है बहुत ही इजी होता है गार्डनिंग करने के लिए, बेस्ट प्लांट होता है। आप इसको जो है अगर आपसे भी cutting नहीं लग पाती है क्योंकि आप शुरुआत में गार्डनिंग करना चाहते हो तो इसका एक से दो प्लांट लेकर अलग अलग कलर के लेकर आप नर्सरी से परचेस कर सकते हो। ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में जो है आपको कोलियस का प्लांट मिल जाएगा। बहुत ही सस्ता प्लांट आपको ये मिलेगा, आप कोई भी इसका कलर लेकर आ सकते हो। गार्डनिंग करने के लिए जो है कोलियस के प्लांट का बेस्ट ऑप्शन होता है। आप इसको ज़रूर अपने गार्डन में स्टार्टिंग में ज़रूर ऐड करें कोलियस के प्लांट को।
और नंबर दो पर आता है फ्रेंड्स यहाँ पर पर्पल हार्ड। तो आप इसको जो है, इसको भी बहुत ही आसान होता है अपने गार्डन में ऐड करना। ये भी आपको ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में आराम से मिल जाएगा। इसको भी ग्रो करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती। आप इसको नर्सरी से लेकर जो है आराम से लगा सकते हो। इस प्लांट की जो मैं आपको प्लांट बताती हूँ, उनकी cutting भी लग जाएगी, लेकिन cutting मैं भी आपको नहीं बताऊँगी क्योंकि आप न्यू गार्डनिंग स्टार्ट करना चाहते हो तो न्यू गार्डनिंग के लिए देखें आपको plant ही लेने होंगे। तो आप धीरे धीरे जो है आप cutting करना भी आ, मैं आपको बता दूंगी, आप सीख सकते हो cutting कैसे इनकी लगा सकते हैं, इनको cutting से कैसे ऐड कर सकते हैं। ये एक जो है आउटडोर और इंडोर दोनों साइड चलने वाला plant है, तो आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड करें। पत्थर चड्डा का जो plant होता है, पत्थर चड्डा भी बहुत ही आसान इजी टू ग्रो होता है। आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। ये भी आपसे टेन से ट्वेंटी रुपीज़ में आपको नर्सरी से आराम से मिल जाएगा। तो आप सर्द मौसम में इसको भी लेकर जो है लगा सकते हो। इसको भी ग्रो करना बहुत ही आसान है। और ये के फ्लावर plant है फ्रेंड्स डेंथस का, इसको भी, ये भी आपको टेन से ट्वेंटी या थर्टी रुपीज़ में आराम से मिल जाएगा। तो आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। ये फ्लावरिंग plant है, तो इसको ये भी एक परमानेंट ही फ्लावरिंग देने वाला plant है, तो आप इसको भी फ़िलहाल बिल्कुल ऐड कर सकते हो। सर्दियों में इसके ऊपर जो है भर भर कर फ्लावरिंग होती है, बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग देने वाला ये plant होता है। तो सितंबर के मंथ में फ़िलहाल आप इसको भी अपने गार्डन में स्टार्ट कर सकते हो लगाकर। क्लेंचो का plant फ्रेंड्स जो है ये भी बहुत सर्दियों में बहुत भर भर कर फूल देने वाला plant होता है, बहुत ज़्यादा इस पर फ्लावरिंग होती है। पूरी गर्मी अपने लीव से खूबसूरती बखेरता है और एक परमानेंट plant है, तो आप इसको भी फ़िलहाल अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। पर ये थोड़ा कॉस्टली आएगा आपको, फिफ्टी से सिक्सटी या हंड्रेड रुपीज़ तक का आपको ये मिलेगा क्लेंचो का plant. तो आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। लगाना इसको बहुत ही आसान होता है, बहुत ही आसान तरीके से इसको लगा सकते हैं। तो आप इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो। एक ये फ्रेंड्स रियो फैमिली से बिलोंग करने वाला plant, ये भी हैंगिंग बास्केट में या वैसे कैसे किसी भी तरीके से आप इसको लगा सकते हो। बहुत ही सस्ती रेंज में ये भी मिल जाएगा आपको, ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ में आराम से आपको मिल जाएगा गार्डन नर्सरी से। तो आप इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो। बहुत ही आसान होता है इसको भी ग्रो करना। ये छोटे छोटे अपने पप निकालते ही रहते हैं। चारों ओर से देखिए कैसे पोट भरा हुआ है। आप इस, इसको भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। एक है फ्रेंड्स यहाँ पर गुलदावरी। गुलदावरी जो है सर्दियों का बादशाह होता है फ्लावरिंग देने वाला। सर्दियों में इतने फ्लावरिंग करता है कि बहुत ही ज़्यादा। तो आप गुलदावरी का plant भी ज़रूर लेकर आएँ अपने गार्डन में सर्दियों के मौसम के लिए। नर्सरी से जो है इसको आप आसान से परचेज़ कर सकते हो गुलदावरी के plant को। तो आप इसको भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो।
और एक ये फ्रेंड्स यहाँ पर गुड़हल का प्लांट फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ में आपको आराम से मिल जाएगा। बहुत ही आसान होता है इसको भी ग्रो करना, परमानेंट फ्लावरिंग देने वाला प्लांट होता है गुड़हल का। तो आप गुड़हल को भी फ़िलहाल बिल्कुल ऐड कर सकते हो सितंबर के मंथ में। मैंने यहाँ पर देखे आ, मेरे पास कई प्लांट इसके गुड़हल के हो रहे हैं, तो आप गुड़हल को भी बहुत ही ज़रूर ऐड करें, इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो। इसको पोट में आराम से ग्रो कर सकते हो। और एक ये प्लांट है फ्रेंड्स क्रोटोन। क्रोटोन का प्लांट जो है सितंबर के मंथ में फ़िलहाल आप इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। इसकी जो है ये बहुत सी वैरायटी में आता है प्लांट, तो मेरे पास इसकी बहुत सी वैरायटी है क्रोटोन के प्लांट की। तो आप इसको सितंबर के मंथ में अभी ऐड कर सकते हो, क्योंकि सर्दियों का जो जब सर्दी स्टार्ट हो जाती है तब इसको आप बिल्कुल भी ना ऐड करें, क्योंकि सर्दियों में जो है ये डोरमेंसी में चले जाते हैं, अपनी ग्रोथ नहीं कर पाते। तो आप इनको फ़िलहाल सितंबर के मंथ में ऐड कर सकते हो अपने गार्डन में और इनसे अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो क्रोटोन के प्लांट को लाकर। ये दो वैरायटी में आता है फ्रेंड्स, हाइब्रिड और देसी वैरायटी। तो इसमें से आप जो भी वैरायटी लगाना चाहो तो फ़िलहाल बिल्कुल लगा सकते हो। और यह फ्रेंड्स यहाँ पर ड्रेसिना, ड्रेसिना का प्लांट जो है आप इसको भी फ़िलहाल बिल्कुल ऐड कर सकते हो अपने गार्डन में। ये भी बहुत ही आसान ग्रो होने वाला प्लांट है। इसको बारह महीने सर्दी हो, गर्मी हो या बरसात हो, आप इसको कोई भी मौसम में किसी भी वक्त लेकर लगा सकते हो। और इतना आसान ये ग्रो करना होता है। आप इसका एक प्लांट लेकर आओगे और बहुत से प्लांट इसके गार्डन में आपके बनकर तैयार हो जाएंगे। तो इस प्लांट से भी आप अपनी गार्डनिंग बहुत आसान तरीके से ग्रो कर सकते हो। और एक ये प्लांट है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखें कितनी खूबसूरत इसकी लीव्स होती हैं वाइन कलर की। तो आप इस प्लांट को भी लेकर अपने गार्डन में बिल्कुल ऐड कर सकते हो, इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो। बहुत ही आसान इसको लगाना होता है, तो आप इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट करें। और एक है फ्रेंड्स यहाँ पर स्वीट पोटैटो वाइन, इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। इसको भी अपने गार्डन में ऐड करना बहुत ही आसान होता है, बहुत ही आसान तरीके से इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। और बहुत ही खूबसूरत इसकी जो है लीव्स होती हैं, आप देख सकते हो। तो इसको भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए गुलाब रोज़ जो कि होता है, कितना खूबसूरत इसका वो, वो फूल होता है। तो आप इसको भी, गुलाब को भी, कोई भी वैरायटी हो उसको फ़िलहाल अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। बहुत ही आसान होता है इसको भी अपने गार्डन में ऐड करना। फिफ्टी रुपीज़ तक का आपको इसका जो है प्लांट मिल जाएगा नर्सरी से। तो आप इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो गुलाब के प्लांट से।
और एलोवेरा का भी प्लांट फ्रेंड्स आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो। एलोवेरा प्लांट को जो है ग्रो करना बहुत ही आसान होता है अपने गार्डन में और छोटे छोटे इसके पप निकलते रहते हैं। बहुत ही आसान तरीके से हम इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो आप इस प्लांट को भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, इससे भी अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो। बहुत ही प्लांट ऐसे होते हैं फ्रेंड्स, इनको आप फ़िलहाल सितंबर के मंथ में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। तो मेरे पास बहुत ही ज़्यादा प्लांट हैं जिनको मैं आपको बता सकती हूँ कि आप किन किन प्लांट को सितंबर के मंथ में ऐड कर सकते हो। अगर मैं सभी प्लांट्स को दिखाने लग गई तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो मेरी हो जाएगी। तो ये फ्लावरिंग प्लांट है, देखिए यहाँ पर कितने खूबसूरत इस पर जो है फ्लावरिंग होती है। छोटे छोटे फूल ही आते हैं इस पर, ज़्यादा फ्लावरिंग बड़े फूल नहीं आते और उससे ये पूरा का पूरा जो पौधा होता है ये कवर हो जाता है। तो फ्रेंड्स सितंबर के मंथ में आप जो है गार्डनिंग बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया, आप इन इन प्लांट को लेकर अपने गार्डन में लगा सकते हो। और इसके बाद भी फ्रेंड्स अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है प्लांट लगाने में और आपके प्लांट नहीं चल पाते तो आप मुझे कमेंट कर पूछ सकते हो, मैं आपको सारी डिटेल्स आपको बताऊंगी वीडियो के थ्रू। तो आप जो हैं सितंबर के मंथ में अपनी गार्डनिंग स्टार्ट कर सकते हो अगर आप गार्डनिंग करने के शौकीन हैं तो। तो ये थी फ्रेंड्स मेरी छोटी सी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट कर ज़रूर बताना, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay guys, bye.